नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आज का टॉपिक है minakshi sundareshvaer mandir और ये लास्ट टॉपिक है। इसके बाद आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपने इससे पहले की क्लासेस अभी तक नहीं की हैं तो जाकर कर लीजिए। हर एक क्लास आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और कहीं पर अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न होता है, कोई भी डाउट क्रिएट होता है तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर संपर्क कर सकते हैं और लिंक आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दी गई है, तो वहां से जाकर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए फिर पढ़ना शुरू करते हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है, आपके लिए हेल्पफुल रहती है, तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और अपने सभी साथियों के साथ में इसे शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फिर पढ़ते हैं। minakshi sundareshvaer mandir या फिर इसे मीनाक्षी अम्मा मंदिर भी कहते हैं और इसे केवल मीनाक्षी मंदिर भी कहते हैं। इनमें से कोई भी आपका लिखा हुआ है आप समझ जाएंगे कि किस मंदिर के बारे में पूछा जा रहा है। चाहे मीनाक्षी मंदिर लिखा हो या मीनाक्षी अम्मा मंदिर लिखा हो या फिर minakshi sundareshvaer mandir लिखा हो, सबका मतलब एक ही है। अब सबसे पहले इस मंदिर के बारे में आपको कुछ संक्षिप्त में बताया जाएगा जो इस मंदिर के बारे में महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, फिर इसे हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये मंदिर कहाँ पर स्थित है। तो ये तमिलनाडु में है। कहाँ पर है? मदुरई, तमिलनाडु। ठीक है, मदुरई तमिलनाडु में ये मंदिर स्थित है और समय इसका है 1623 से 1659 ईस्वी। इस समय ये मंदिर बनकर तैयार हुआ और निर्माण इसका किसने करवाया तो तिरुमल ने। ध्यान रखिएगा, इस मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तिरुमल ने। और समय है 1623 से 1659 ईस्वी। स्थित कहाँ है? मदुरई तमिलनाडु में। शैली इसकी है द्रविड़। मैंने आपको इससे पहले जो क्लासेस हुई हैं उसमें बताया है, जो भी दक्षिण के मंदिर हैं, दक्षिण भारत के जो भी मंदिर हैं वो अधिकतर द्रविड़ शैली में ही बनाए गए हैं। तो ये भी मंदिर द्रविड़ शैली में ही बना है। और किस देवता को समर्पित है तो पार्वती और भगवान शिव। ठीक है, पार्वती जो कि भगवान शिव की पत्नी हैं, तो इन्हीं का ये युगल मंदिर है, मतलब जोड़े में मंदिर है, दो मंदिर यहाँ पर हैं। और यदि आप इस मंदिर की तस्वीर देखना चाहें तो इस प्रकार से ये बहुत ही भव्य, आलीशान या फिर शानदार मंदिर बना हुआ है। आप देख सकते हैं इस तस्वीरों में। और यहाँ पर इस मंदिर के बारे में अब हम डिटेल में पढ़ना शुरू करते हैं।
मदुरै नायक वंश की राजधानी थी। नायक वंश के अंतर्गत इस मंदिर का निर्माण हुआ और जो मदुरै स्थान है ये नायक वंश की राजधानी थी। विजयनगर राज्य के पतन के पश्चात, यानी विजयनगर साम्राज्य का जब पतन हुआ उसके बाद नायक वंश ने तमिल प्रदेश में कन्याकुमारी तक शासन किया। यानी तमिल प्रदेश, तमिलनाडु वाला जो एरिया है वहाँ पर जो नायक वंश है इसने शासन किया। नायक वंशी राजाओं द्वारा बनवाए गए मंदिरों में मदुरै, श्रीरंगम और तिरुनेलवेली तिरुनेलवेली या रामेश्वरम हैं। तो ये ये जो नाम है थोड़े अटपटे हैं क्योंकि ये दक्षिण भारत के हैं, वहाँ पर भाषा आपकी हिंदी नहीं रहती है, तमिल भाषा चलती है, तो इसीलिए आपको नाम थोड़ा अटपटे लग रहे हैं। madurai ka minakshi mandir इनमें सर्वाधिक विकसित और प्रसिद्ध है। यह मंदिर सुंदरेश्वर शिव तथा उनकी पत्नी मीनाक्षी का है, यानी भगवान शिव और उनकी पत्नी मीनाक्षी या फिर पार्वती जी को समर्पित है। मंदिर को मध्य में रखकर, मतलब बीच में रखकर उसके आसपास नगर बसाना प्राचीन सभ्यता की आम बात थी, पर मीनाक्षी मंदिर को केंद्र में रखकर नगर की रचना कमल के फूल की आकृति की तरह करना अपने आप में अनूठा चमत्कार है। जैसे समझिए यहाँ पर इसे, ये आपका मंदिर है और इसके जो आसपास का नगर बसाया गया है वो कुछ कमल के आकार में बसाया गया है, ठीक है। कमल का फूल इसी तरीके से होता है, तो कमल के फूल के आकार में मंद ये जो नगर है वो बसाया गया है। मीनाक्षी मंदिर को केंद्र में रखकर पूरा नगर कमल के आकार में बसाया गया है, जो कि दिखने में बहुत भव्य है। दक्षिण भारतीय स्थापत्य व शिल्पकला का बेहतरीन नमूना मीनाक्षी मंदिर आस्था, शांति और भक्ति का अद्भुत समन्वय है। इस मंदिर का जितना धार्मिक और पौराणिक महत्व है, उतना ही सामाजिक और आर्थिक भी। मीनाक्षी मंदिर का समय कई राजाओं ने अलग-अलग समय पर करवाया है। मीनाक्षी मंदिर का निर्माण कई राजाओं ने अलग-अलग समय में करवाया है। अतः यहाँ अनेक छोटे-छोटे मंदिरों, पवित्र स्थानों, भव्य विशाल मूर्तियाँ, स्तंभ, परकोटे मिलाकर लगभग 240 मीटर लंबे और 260 मीटर चौड़े परिसर का निर्माण करते हैं। यहाँ पर और भी छोटे-छोटे मंदिर बने हैं और परकोटे का मतलब होता है बाउंड्री, ठीक है। तो यहाँ पर जो बाउंड्री है वो लगभग 240 मीटर लंबी और 260 मीटर चौड़ी है, ठीक है, और उसी के अंदर ये मंदिर स्थापित है।
जिसकी भूल भुलैया से निकल पाना पर्यटक के लिए आसान नहीं है। कहने का तात्पर्य ये है कि यह मंदिर बहुत बड़े परिसर में बना हुआ है, काफ़ी बड़ा है। पहले मीनाक्षी मंदिर है एवं दूसरा सुंदरेश्वर मंदिर है। पहला मीनाक्षी मंदिर है और दूसरा कौन सा है? सुंदरेश्वर, यानी दो मंदिर हैं। युगल मंदिर है, मैंने अभी आपको बताया भी था, जोड़े में बना हुआ है, जिसके चारों तरफ गोपुरम है। गोपुरम का मतलब क्या है? प्रवेश द्वार। और जैसा कि आपको मैं पिछली वीडियो में बता भी चुकी हूँ, दक्षिण भारत के जो गोपुरम है यानी प्रवेश द्वार, जहाँ से मंदिर के अंदर प्रवेश किया जाता है, वो मंदिर जितने भव्य आलीशान बनाए जाते थे, यानी जितना सुंदर जितना भव्य मंदिर बनता था, उतने ही लगभग ऊंचाई के जो यहाँ के गोपुरम है वो भी बनाए जाते थे। उसमें भी नक्काशी की जाती थी और जो भी अलंकरण वगैरह है वो गोपुरम में भी किया जाता था। तो यहाँ के गोपुरम बहुत ही भव्य हैं और मंदिर जितने ऊंचाई के बनाए जाते थे, जिन पर अनेक हिंदू देवी देवताओं, पशु पक्षियों की आरतियाँ उत्कीर्ण हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि यहाँ के गोपुरम बहुत भव्य हैं और इन पर देवी देवताओं की, पशु पक्षियों की इस प्रकार की मूर्तियाँ बनाई गई हैं। तो ये मंदिर आपका है minakshi sundareshvar mandir, जो कि युगल मंदिर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ये मंदिर है और एक ये मंदिर है, ठीक है, दो मंदिर हैं। यह शिव मंदिर के आंगन के दक्षिण में अवस्थित है, यानी जो मीनाक्षी मंदिर है ये शिव मंदिर के आंगन के दक्षिण में अवस्थित है और शिव मंदिर के आकार में लगभग आधा है, यानी शिव मंदिर ज़्यादा बड़ा है और जो पार्वती जी का मंदिर है वो आकार में छोटा है। इसमें एक कक्ष के अंदर दूसरा कक्ष निर्मित है। इसके बाह्य भाग की लंबाई 225 फीट है तथा चौड़ाई 150 फीट है। इसमें दो गोपुरम हैं, यानी जो पार्वती जी का मंदिर है इसमें दो गोपुरम हैं। पूर्व का गोपुरम पश्चिम के गोपुरम से छोटा है। पूर्व का गोपुरम ज़्यादा बड़ा है, नहीं, पूर्व का गोपुरम पश्चिम के गोपुरम से छोटा है, यानी पश्चिम का गोपुरम अधिक बड़ा है। और मीनाक्षी मंदिर की छत भी चपटी एवं शिखर से सुशोभित है। तो छत कैसी है? चपटी है। यहाँ देवी के आकर्ण निमीलित नेत्र की उपमा मछली से की गई है, मछली की आंखों से नहीं, ये यहाँ पर गलत दिया हुआ है, मछली से की गई है, इसी कारण इसे मीनाक्षी की संज्ञा से अभिहित किया गया है। यहाँ पर दो शब्द आए हैं, आकर्ण और निमीलित। इसका अर्थ क्या होता है समझ लीजिए। आकर्ण का अर्थ है कान तक और निमीलित नेत्र यानी बंद नेत्र। तो देवी पार्वती के कान तक खिंचे बंद नेत्रों की तुलना मछली से की जाती है।
यानी पार्वती के जो नेत्र हैं वो कैसे हैं? मछली के आकार के हैं, मीनाकार हैं। इसीलिए देवी पार्वती का एक नाम मीनाक्षी भी है। और मीनाक्षी का अर्थ होता है जिसकी आंखें मीन अर्थात मछली के समान हैं। मीन का अर्थ होता है मछली और अक्ष का अर्थ होता है नेत्र। तो जिसकी आंखें मछली के समान हैं वो कौन हुआ? मीनाक्षी। इसीलिए देवी पार्वती को मीनाक्षी नाम से भी जाना जाता है और इसी कारण इस मंदिर का नाम मीनाक्षी है। मीनाक्षी मंदिर के आगे एक आयताकार सरोवर है जो 165 फीट लंबा और 120 फीट चौड़ा है। इस सरोवर में कमल खिले हुए हैं, इसीलिए इसे कमल सरोवर या स्वर्ण कमल सरोवर भी कहा जाता है। तो मीनाक्षी मंदिर के सामने एक सरोवर है जिसका नाम कमल सरोवर या फिर स्वर्ण सरोवर है, स्वर्ण कमल सरोवर, जिसे आप देख सकते हैं। इस प्रकार का ये सरोवर यहाँ पर बना हुआ है, ठीक है। इसी को कमल सरोवर कहते हैं या फिर स्वर्ण कमल सरोवर। सरोवर के दक्षिण में 150 फीट ऊंचा गोपुरम है। सरोवर में गोपुरम का प्रतिबिंब भी दर्शकों को आकर्षित करता है। तो सरोवर के दक्षिण दिशा में गोपुरम यानी प्रवेश द्वार है जिसकी ऊंचाई 150 फीट है और उसका प्रतिबिंब सरोवर में दिखाई देता है, जो कि दिखने में बहुत आकर्षक लगता है। स्वर्ण कमल सरोवर के उत्तरी पूर्वी कोने में कुछ दूरी पर मीनाक्षी मंदिर के सामने बाहरी परकोटे वाला एक विशाल गोपुरम है। यहाँ एक स्वतंत्र प्रवेश मार्ग है जो शायद शोभा यात्रा के दौरान काम आता होगा, यानी जब यहाँ पर शोभा यात्रा का आयोजन होता है तब इस गोपुरम का प्रयोग किया जाता होगा, ऐसा यहाँ पर बताया गया है। इस मंदिर को तीन ओर से दीवार से घेरा गया है, यानी बाउंड्री से घेरा गया है। यहाँ पुदु मंडप यानी स्वागत कक्ष तिरुमल ने बनवाया था, इसीलिए इसे तिरुमल की चौलवी के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पर एक पुदु मंडप बना हुआ है जिसका अर्थ है स्वागत कक्ष और इसका निर्माण तिरुमल ने करवाया था, इसीलिए इसको तिरुमल की चौलवी कहते हैं। मीनाक्षी मंदिर के उत्तर दिशा में सहस्र स्तंभ युक्त एक सभागृह है। सहस्र यानी कि हजार, तो हजार खंभों युक्त यहाँ पर एक सभागृह है। और इस मंदिर में कीली कट्टी मंडप अर्थात तोतों का मंडप है, जिसमें तोतों को छत से उल्टा लटके हुए दिखाया गया है। तो कीली कट्टी मंडप यहाँ पर है, इसका अर्थ होता है तोतों का मंडप और इस मंडप में तोतों को उल्टा लटके हुए दिखाया गया है। तो ये हो गया आपका minakshi sundareshvaer mandir और इसकी इमेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से ये मंदिर बना हुआ है। बाकी और भी यहाँ पर फुटेज हैं, जैसे ये आप देख सकते हैं मंदिर में जो देवी देवता हैं उनकी एक छवि है यहाँ पर।
और ये आपका मंदिर है। देखिए इसमें किस प्रकार से जो नक्काशी है वो की गई है और कितना ये भव्य मंदिर बना हुआ है। तो आज के लिए बस यहीं तक। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। सो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।